Kolkata Knight Rider IPL 2024 के सोलहवें मैच में दिल्ली कैपिटल को 106 रनों से हरा दिया है। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए कोलकाता ने 20 ओवर में सात विकेट गंवाकर दो सौ बहत्तर रन बनाए थे। जवाब में दिल्ली की टीम ने 17 ओवर दो बॉल में एक सौ छियासठ रन पर ही सिमट गई। यह दिल्ली की चार मैचों में से तीसरा हार है। वहीं कोलकाता ने जीत की हैट्रिक लगा दी है। टीम ने अब अपने सभी तीनों मुकाबले जीते। इस जीत के साथ कोलकाता की टीम ने छह अंकों के साथ शीर्ष पर पहुँच गई है। वहीं दिल्ली की टीम ने नौवें स्थान पर पहुँच गई है, उसके दो अंक हैं। कोलकाता को अगला मैच 8 अप्रैल को चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ खेलनी है। वहीं दिल्ली की टीम अपना अगला मैच 7 अप्रैल को मुंबई इंडियंस के खिलाफ वानखेड़े स्टेडियम में खेलेगा। अब कोलकाता की पारी। जब टॉस जीतकर बल्लेबाजी करते हुए Kolkata Knight Riders ने विशाखापट्टनम में विशाल स्कोर खड़ा किया। उन्होंने 20 ओवर में सात विकेट गंवाकर दो सौ बहत्तर रन बनाए थे। यह ipl का दूसरा सबसे बड़ा स्कोर है। ipl का सबसे बड़ा स्कोर भी इसी सीजन में बना था। सनराइजर्स हैदराबाद ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ 27 मार्च को दो सौ सतहत्तर रन बनाए थे। दो सौ बहत्तर रन कोलकाता का ipl में दूसरा सबसे बड़ा स्कोर है। इससे पहले 2018 में उन्होंने पंजाब के खिलाफ 245 रन बनाए थे। मैच की शुरुआत सुनील नरेन और फिलिप साल्ट ने तूफानी अंदाज में की थी। उन्होंने पहले विकेट के लिए चार ओवर तीसरा बॉल में साठ रनों रन जोड़े। इसी साझेदारी को नॉर्जो ने तोड़ा। उन्होंने सॉल्ट को आउट किया। इसके बाद तो नरेन ने 18 साल के युवा भारतीय बल्लेबाज अंगकृष रघुवंशी के साथ मिलकर चौके छक्के की बरसात कर दी। दोनों ने 48 गेंदों में 104 रन की साझेदारी निभाई। नरेन ने ipl करियर का पांचवां अर्धशतक लगाया। उन्होंने उनचालीस गेंदों में सात चौके सात छक्के की मदद से पचासी रन की पारी खेली। उन्हें मार्श ने आउट किया। वहीं अंगकृष रघुवंशी ने ipl में डेब्यू करते हुए शानदार अर्धशतक जड़ा। वह सत्ताईस गेंद में पांच चौके और तीन छक्के की मदद से चौवन रन की पारी खेली। कप्तान श्रेयस अय्यर ने ग्यारह गेंद में 18 रन बनाकर आउट हुए। वहीं नरुन रघुवंशी के बाद आंद्रे रसेल और रिंकू सिंह ने तूफानी पारी खेली। रिंकू आठ गेंदों में एक चौका और तीन छक्के की मदद से 26 रन बनाकर आउट हुए। कोलकाता की पारी का बीसवां ओवर कराने ईशांत शर्मा आए। उन्होंने ओवर की पहली ही शानदार यॉर्कर से रसेल को क्लीन बोल्ड किया। रसेल का यह यॉर्कर पर बैलेंस बिगड़ा और वह गिर गए। उन्होंने 19 गेंद में चार चौके और तीन छक्के की मदद से इकतालीस रन बनाए। इस ओवर की तीसरी गेंद पर ईशांत ने रमनदीप को चलता किया। वह दो रन ही बना सके। वेंकटेश अय्यर ने पांच रन और स्टार्क एक रन बनाकर नाबाद रहे। ईशांत ने बीसवां ओवर में मात्र आठ रन दिए। दिल्ली की ओर से नर्तजे ने तीन विकेट लिया, वहीं ईशांत को दो विकेट मिला। खलील और मार्श को एक एक विकेट मिला। दिल्ली की पारी। दिल्ली की टीम कभी इस रन चेज में नजर नहीं आई। उसने तैंतीस रन पर ही चार विकेट गंवा दिए थे। पृथ्वी शॉ दस और और impact player Abhishek Porel zero, Vaibhav Arora ने जबकि डेविड वार्नर अठारह और Mitchell Marsh zero, Mitchell Starc pavilion भेजकर दिल्ली को बैकफुट पर धकेल दिया। मार्श का खराब फॉर्म जारी रहा। इसके बाद कप्तान ऋषभ पंत और ट्रिस्टन स्टब्स ने पांचवें विकेट के लिए तिरानवे रन की साझेदारी निभाई। पंत ने 25 गेंदों पर चार चौके और पांच छक्के की मदद से पचपन रन की पारी खेली। उन्होंने 23 गेंदों पर ipl करियर का सत्रहवां अर्धशतक जड़ा। पंत ने चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ भी तूफानी पारी खेली। अक्षर पटेल खाता नहीं खोल सके। स्टब्स ने बत्तीस गेंद में चार चौके और चार छक्के की मदद से चौवन रन की पारी खेली। यह उनका पहला ipl अर्धशतक था। सुमित कुमार सात, रसिख डार सलाम एक और एनरिच चार कुछ खास नहीं कर सके और दिल्ली की पूरी टीम सत्रह दशमलव दो ओवर में एक सौ छियासठ रन पर सिमट गई। कोलकाता की ओर से वैभव अरोड़ा और वरुण चक्रवर्ती ने तीन तीन विकेट लिए। वहीं मिचेल स्टार्क को दो विकेट मिला। आंद्रे रसेल और सुनील नरेन को एक एक विकेट मिला।